Hello guys, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं AiO Creations. I hope you all are doing good. दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी लाइट। इसको स्ट्रॉब लाइट बोला जाता है और सबसे ख़ास बात ये है कि इसमें कोई वायर नहीं है, ये एक तरह की पोर्टेबल लाइट है और इसको आपको एक बार चार्ज करना है और ये पूरे एक हफ्ते तक चलती है। इसमें आपका ये देखिए इस तरह का चार्जर, जैसे आप इसमें पीछे सॉकेट देख रहे हैं, इस तरह का आपका इसमें चार्जर लग जाता है। इस लाइट की खास बात यह है कि ये पोर्टेबल लाइट है, इसमें कोई वायर का झंझट नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं करना है और इसको एक बार अगर आप चार्ज करेंगे तो पूरा एक हफ्ते तक चलेगा। आप अपनी बाइक में कहीं पे भी लगा सकते हैं जहाँ पे आपको फ्लैश चाहिए। ये एक तरह की फ्लैशिंग लाइट है और मल्टी कलर है और ये कम से कम 25 से 30 अलग अलग पैटर्न निकालती है। चाहें तो इसको बाइक के नीचे की तरफ भी लगा सकते हैं और जब ये रात को फ्लैश करेगा तो इसकी जो रोशनी है वो नीचे रोड पे पड़ेगी और आपकी बाइक बहुत ही बेहतरीन लगेगी। सबसे ख़ास बात ये है कि इसमें कोई वायर का कोई झंझट नहीं है और सबसे अच्छी बात ये है कि ये सिर्फ एक बार चार्ज करने में पूरे एक हफ्ते चलेगा। तो जब भी रेनी सीज़न आए या आपको ये लाइट यूज़ नहीं करनी है, आप इसको निकाल सकते हैं। अब इसके साथ साथ आपको डेढ़ सौ रुपये में क्या मिल रहा है, सबसे पहले जो ये लाइट है इसकी कीमत है डेढ़ सौ रुपये। इसके साथ साथ आपको ये इसके पीछे आप देख रहे हैं वेलक्रो, इसके साथ ये इस तरह के दो वेलक्रो मिलते हैं इसकी पैकिंग के साथ। तो आप इसको इस तरह इस एक इसमें चिपका सकते हैं, दूसरा आपको जहाँ पर ये लाइट फिक्स करनी है उसके सरफेस पे चिपका सकते हैं। जैसे ही आप इस लाइट को इस तरह से कॉन्टैक्ट में लाएंगे ये वहाँ पर चिपक जाएगी और जब आपको निकालनी है आप इस तरीके से निकालेंगे और ये निकल जाएगी। साथ ही साथ इसके साथ आपको मिलते हैं एक यूएसबी चार्जिंग के लिए, इसके साथ आपको अडेप्टर नहीं मिलता, चार्जर आप अपने फ़ोन का यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही मस्त लाइट है, अलग अलग पैटर्न्स हैं। अपने पेट्रोल टैंक के पास इधर नीचे की साइड लगा देता हूँ, इससे कोई आग लगने का कोई ख़तरा भी नहीं है कि शॉर्ट सर्किट होगा या टैंक में आग लग जाए, ऐसा कुछ नहीं है। रात होने का वेट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ इसके लाइटिंग पैटर्न्स। दोस्तों इस लाइट को अपनी मोटरसाइकिल में लगाने से पहले मैं आपको इसका एक और यूज़ बता देता हूँ। आप इस लाइट को अपने हेलमेट के पीछे भी लगा सकते हैं। हेलमेट के पीछे क्यों लगाते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। जब भी आप रेनी सीजन में निकलते हैं या रात को निकलते हैं तो काफ़ी ज़्यादा रिस्क बढ़ जाते हैं कि पीछे से आपको कोई ट्रक या कोई कार या कोई भी बस ठोक ना दे। तो विजिबिलिटी बढ़ाने के लिए और पीछे थोड़ा अलर्ट रहने के लिए जो पीछे से आ रहा है उसको नोटिस हो जाए कि आगे राइडर जा रहा है, इसको आप अपने हेलमेट के पीछे लगा सकते हैं। काफ़ी सारे लोग ये बोलते हैं कि भाई आप इसको अपने हेलमेट के पीछे लगाएंगे और पीछे से जो भी ड्राइवर आ रहा होगा उसकी आंखों में इसकी रोशनी पड़ेगी तो ब्लाइंड हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है, इतना ये ब्राइट नहीं होता है कि पीछे वाला बिल्कुल अंधा ही हो जाए। इतना है कि आप इसको अपने हेलमेट के पीछे लगाते हैं तो पीछे से जो आपके आ रहा होगा, जो भी ड्राइवर आ रहा होगा उसको नोटिस हो जाएगा कि आगे मोटरसाइकिल जा रही है या आगे कोई राइडर जा रहा है और वो अलर्ट हो जाएगा। बाकी इसकी कोई इतनी रोशनी नहीं होती है कि पीछे वाला बिल्कुल अंधा ही हो जाए। और एक बार मैं इसको दिखा देता हूँ, इसको पीछे हेलमेट में कहाँ लगाते हैं। देखिए <clears throat> जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था इसके साथ वेलक्रो मिलते हैं। ये देखिए ये दो मैंने इसमें लगाए हैं और दो ये यहाँ लगाए हैं।
ठीक है, अब इस लाइट को इस तरीके से यहाँ पे माउंट करना है, प्लग एंड प्ले टाइप का है ये। मैंने ये इस तरीके से प्रेस किया और अब देखिए ये एकदम लाइट लग गई है। ये यहाँ से निकलेगी नहीं। अगर आपका हेलमेट हिलता है या खड्डा, ये भले ही ऐसे हिल रहा है लेकिन ये टाइट एकदम फिक्स हो जाता है वेलक्रो में, ये निकलता नहीं है। और अब मैं इसे निकालता हूँ। अब मैं आपको एक बार इसके पैटर्न्स दिखा देता हूँ अलग-अलग। देखिए ये एक इसमें छोटा सा बटन दिया है, अगर इस बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो इसके पैटर्न चेंज होंगे और कुछ सेकंड के लिए इसे बटन को दबाएंगे तो ये ऑन हो जाएगी। और सेम ऐसे ही जब ऑफ करना है इसको हल्का सा प्रेस करेंगे कुछ सेकंड के लिए, ये ऑफ हो जाएगी। देखिए ये मैंने जलाया और ये इसका फ्लैश चालू हो गया। अभी रात का समय नहीं है तो हो सकता है आपको इसकी रोशनी और इसका फ्लैश कम लगे। ये देखिए अब मैं चेंज करूँगा तो मैं दो बार क्लिक मारूंगा और ये देखिए इसका पैटर्न चेंज हो गया। ये देखिए अब एक बार फिर से करूँगा, ये देखिए ये पैटर्न चेंज हो गया। ये देखिए दोस्तों रूम की मैंने सारी लाइट्स बंद कर दी हैं और अब देखिए ये इसका एक कलर है, ये इसका पैटर्न ब्लिंक करने का। उसके बाद अगर मैं इसका बटन दबाता हूँ दो बार, ये देखिए ये चेंज हो गया इसका पैटर्न। ये इस तरीके से आपकी बाइक में या आपके हेलमेट में इस तरीके से काम करेगी। और सबसे कमाल की बात यह है इस छोटी सी लाइट को, हालांकि एक चाइनीज़ प्रोडक्ट है, पानी से बचा के रखा जाए और इसे अच्छे से यूज़ करें केयर के साथ तो ये साल भर तक आराम से चल जाएगी। दोस्तों इस लाइट का जो सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है पैटर्न वो ये वाला है। ये एक तरह का एरोप्लेन लाइट की तरह फ्लैश करता है और ये फेमस भी इसी कारण हुई थी ये वाली लाइट, क्योंकि जो जैसे आपने एरोप्लेन के पीछे देखा हो टेल में जो स्ट्रोब होता है ठीक इसी तरीके से होता है। और इसको आप अपने हेलमेट के पीछे लगाएंगे तो बहुत ही कूल लगेगा और काफ़ी ज़्यादा रिस्क कम हो जाएंगे कि आपको पीछे की तरफ से कोई ठोके। तो ये इस तरीके से काम करती है, मात्र डेढ़ सौ रुपये की आती है और बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। एक बार आप चार्ज कीजिए और हफ्ते भर चलता है। तो अब जल्दी से हम इसको फिक्स करते हैं अपनी मोटरसाइकिल में और रात होने का वेट करते हैं और फिर देखते हैं ये मोटरसाइकिल पे कैसी लगती है।
देखिए दोस्तों, ये जो लाइट है मैंने पेट्रोल टैंक के नीचे फिक्स्ड कर दी है और अभी लाइट जल रही है। मैं पूरा डार्क कर देता हूँ, लाइट ऑफ कर देता हूँ और फिर दिखाता हूँ इस लाइट की कितनी ब्राइटनेस है। ये है पिस्टन वाला एरिया, ये सिलेंडर, और मैंने ये पेट्रोल टैंक के पास ये लाइट फिक्स कर दी है। इस समय ये एकदम स्टेबल है। आप चाहें तो इसे फ्लैशर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। देखिए अब ये फ्लैश मार रही है और अलग-अलग कलर चेंज कर रही है, देख रहे हैं बहुत ही कूल लग रहा है। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इस लाइट को कहाँ लगाना चाहें, आप अपनी मनपसंद जगह लगा सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मैं जल्द लौटूंगा एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then bye bye.